हेलो गाइज वेलकम बैक माई यूटूब चैनल और आप सभी को मेरा नमस्कार दोस्तों आज मैं बताऊंगी बोगन बेदिया की कटिंग लगाते समय आपको क्या-क्या बातों को ध्यान में रखना चाहिए जिससे आपका एक भी कटिंग फेलना हो और उसमें असानी से आए अभी दोस्तों वारिस के समय में हम लोग नरजरी में बहुं से पोदो की कटिंग त्यार करते हैं और मैं आपको बीच बीच में हरे कटिंग के बारे में बताती रहती हूं कि कटिंग को किस तरह से लगाना चाहिए और कभी-कभी कटिंग हमारा खराब भी हो जाता है तो हमें हार नहीं मानना चाहिए, फिर से दुबारा से लगाते ही रहना चाहिए, हम लोग भी कभी कभी लगाते हैं कटिंग, तो कभी कभी पूरा बैड ही मर जाता है, फिर दुबारा उसे निकाल कर, मिटी को नया भर कर फिर से लगाते हैं, तो जो गोगल बेविया का कटिं रहता है दोस्तों वो आप बारिज से लेकर दिसंबर फरवरी तक आप असानी से लगा सकते हो और इसका कटिंग बहुत असानी से त्यार भी हो जाता है लेकिन अगर आप पानी में ध्यान नहीं दोगे तो ये बहुत जल्दी गल्बी जाता है और जो बोगन बेलिया का पौधा रहता है वो दोस्तों बारों में इने फूल देता रहता है इसलिए जो नर्सरी वाले हैं बोगन बेलिया की जो देशी रहता है वो थोड़ा कमरेट में देते हैं और उसमें का जो हाइब्रेड आता है वो थोड़ा महंगा आता है तो हम हाइ कतिंग त्यार करें हैं, अगर आपको बोगन-विलिया का कटिंग ना मिले तो आप रोड पर जाएगा और रोड के बीचो बीच बोगन-विलिया का पौदा बहुत सारा लगा रहता है, और वहां से आप काटकर लियाकर अपने घर में असानी से त्यार कर सकते हैं, आप जतना bunny कलर चाहें उसना कलर का तोता डंगार रहता है IKEA का पत़ला दंगाल दनगाल कियास कर飛? तो बोगन बीलिया का सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, आपको जो मोटा डंगाल रहता है.. वही काटना है पतला वाला डंगाल भी नहीं काटना है यह जतना भी है दोस्तों यह बोगन बिलिया का कटिंग हम लोग काटेंगे आस यह दिखाँ हमने सारा बोगन बिलिया का कटिंग काटके रखा हुआ है आप हम इसका छोटा-छोटा पीस बनाएंगे और एक जरूरी बात ये देखिए आपको ऐसा ही कटर लेना है ये कटर दोस्तों 700 रुपे 600 रुपे का मिल जाता है मार्किट में ये सपेशल कटिंग लगाने के लिए कटर आता है जो इसकी धार रहती है दोस्तों इससे आप कटेंगे तो पोदे में जड़ असानी से आता है और उसके रूट आने में कोई परिसानी नहीं आता है क्योंकि ये दोस्तों ये कटर नीक है तो आप इसे मार्केट से जरूर खरीदें और उसके बाद आपको क्या करना है बोवन बेलिया का जितना भी पतला पतला डंगा रहता है दोस्तों उसे आपको काट के साइड से निकाल देना है तो पांच इंची के हिसाब से आपको इसका पीस बनाना है और जो नीचे का पत्त रहता है उसको आपको अच्छे से काट लेना है आप उपर का भी पत्त दोस्तों कहीं कहीं काट लेना है लेकिन याद रहे इसके उपर एक दो पत्त जरूर रहना चाहिए पूरा पत्त आपको नहीं काटना है इसी तरह आपको जो दूसरा वाला है उसका भी आप पत्त काट के निकाल देंगे और एक दो पत्ता आप छोड़ देंगे और जो नीचे के ये काटे रहते हैं इसको भी आपको काट के अच्छे से निकालना है क्यूंकि जब लगाएंगे हम और इसे मिट्टी में दबाएंगे तो ये हमारे हाथ में ना चुबे इसलिए हम लोग नीचे का क आटा भी इसका पूरा प्लेन करके काट देते हैं ताकि जड़ आने में भी असानी रहेगा और इसका रूट भी जल्डी आजाएगा और कटिंग लगाते समय याद रखें दोस्तों ये जो गठान रहता है ये गठान के पास से ही आपको काटना है अगर ये गठान ने रहे है और कितनी बार जड़ आता भी नहीं है तो इसी परकार आप एक एक करके जितने भी हैं उन सभी का कटिंग काट लिंगे ने पकटिंग काटने के massive दोस्तों आपको इसको ये देखिए ये दोस्तों रेठा पार आट है और में आपको ऐसे लगा लेना है इससे क्या रहेगा जब हम इसे मिट्टी में लगाएंगे तो जितने भी वाइरस रहते हैं दीमक रहती हैं चीतियां रहती हैं वो हमारे जड़ को खाएगा नहीं और ये पोधा हमारा खराब भी नहीं आएगा और इसमें रूट जल्दी से आजाएगा तो आपको इसी परका लगाना है एक एक करके आपको इसमें इसके जड़ में सबको लगाकर रख लेना है और पांच मिनट के लिए आपको छोड़ देना है ये हमने लगा लिया दोस्तो लगाने के बाद जब पांच मिनट हो जाएगा तो इसे हम लगाएंगे जब भी दोस्तों आप कटिंग लगाएं तो आपको पता होना चाहिए कि ये कटिंग धूप में लगेगा या सेमी सेट में लगेगा तभी हमारा कटिंग लगकर अच्छे से त्यार होगा माल लो कोई सा पोदा दूप में लगने वाला है आपने छाओं में लगा दिया है तो वो कहां से उसमें जड़ आएगा और उसमें रूट आएगा तो इस बात का आप खास ध्यान रखें जो बोगन बेलिया का कटिंग रहता है दोस्तों वो हमेशा आपको दूप में ही लगाना है छाओं में कभी मत लगाएंगे जहां आपका पूरा दूप आ रहा है वहीं पे लगाना है और जब दूप आएगा तो उसे ढख देना है आपको सबेरे 10 बजे तक उसे ढख दिखाना है फिर उसे ढख देना है और सामके चार बजे फिर उसे दूप दिखाना है इस तरह करेंगे तो आपके बोगन बेलिया में जल्दी जड़ आएगा तो कटिंग लगाने के लिए दोस्तो आप बर का ये जल्दी आता है तीन साइस का तीन से चार चार से पांच आता है तो आप ये मार्केट से खरीच सकते हैं अगर ये जल्दी नहीं मिले तो आप डिस्पोजल में भी कटिंग को अच्छे से त्यार कर सकते हैं लेकिन डिस्प पानी जमे नहीं और कटिंग हमारा जल्दी लग जाए अगर होल नहीं करोगे पानी भर जाएगा और कटिंग हमारा गल जाएगा फिर बोलोगे दीदी आपने बताया आपका लगाया हुआ कटिंग त्यार नहीं हुआ हमने तो ऐसे ही लगाया और उसके बाद पानी का भी दालना है आपने आज PANY डाल दिया तो दो दिन बाद मिटी चेकर के PANY के पानी डालेंगे अगर बीच में बारिश और हो गया हैerkज तेन दिन बाद मिटी तसके योगदा होगा और यह काली मिटी पानी अगार धांदा के लिए तेन अगर досह्ति होति को करतां मिटी दारी य लाके आतब भरेंगे और कटिंग को लगाएंगे तो कटिंग लगाते समय दोस्तों आपको ऐसे जिली में डाल देना है और ये मिट्टी को अच्छे से चिपकाना है ताकि जो जल रहेगा उसमें दोस्तों हवा नहीं जाएगा क्यूंकि ओप्रेशन होता है तो देखते हैं प लगाते हैं तो दोस्तों हम लोग लगाते रहते हैं उसको निकालते हैं फिर दुबारा नया लगाते हैं कि दोस्तों हम लोग नर्सरी में बोगन बीरिया का बहुँ सारा कटिंग क्यार किया है मैं आपको दिखाती हूँ यह देखी यह मैं आपको एक फोल के दिखा देती हूं यह देखिए इसमें कितना अच्छा रूट आया है और कितना अच्छा जड़ भी आ गया है तो यह जतना भी बोगन बेलिया का कटिंग है दोस्तों यह देखिए हम लोगोंने छोटे-छोटे जिली में त्यार किया हुआ है तो मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी नर्शरी का पोधा घर में ले जाएं तो उसका कटिंग आप त्यार करें और एक पोधे से बहुत सारा पोधा आप त्यार कर सकते हैं अपने घर में तो जब आपका कटिंग एक हपता या दस दिन हो जाएगा तो उसमें साफ पाउडर का उसमें स्प्रे करना रहता है एक लीटर में एक चमर डालेंगे और जितने भी कटिंग वाले पोधे हैं उन सभी में आपको स्प्रे कर देना है ताकि जो जिसमें जड़ आ गया है तो और मेरा वीडियो दोस्तों अच्छा लगे तो कॉमेंट करके जरूर बताएंगे और मेरे हर एक वीडियो में आप नया कुछ सीखते रहेंगे मिलते हैं दोस्तों फिर से एक नया वीडियो में तब तक के लिए आप से भी कुमेरा नमस्क्राइब